गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। चलिए आज की the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। vocabulary के पीडीएफ के लिए आप मुझसे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं। मेरे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है study with ravi thakur. तो इस जो डॉक्यूमेंट है इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप मेरे टेली आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप के जो लिंक है उसको एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की the Hindu editorial vocabulary की। आज की vocabulary का पहला वर्ड है मिटिगेटिंग। मिटिगेटिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी समस्या की, कोई किसी तरह की कोई, कोई कठिनाई है, कोई समस्या है, तो उसकी गंभीरता को, उसकी सीरियसनेस को कम करना, उसको बोला जाता है मिटिगेटिंग। लेसन और to try to lessen the seriousness और extent of, that is called mitigating. अगला शब्द है न्यूआंस। न्यूआंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी चीज में बहुत सूक्ष्म भेद होना, नाजुक अंतर होना, उसको बोला जाता है nuance. A nuance is a small difference in sound, feeling, appearance और meaning, that is called nuance. अगला शब्द है वर्जन। वर्जन यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब जो एडिटोरियल में यूज हुआ है वो हुआ है अनछुई जमीन की सेंस में, उसके, उसके लिए यूज हुआ है इस वर्ड का, वर्जन का। और इसका मतलब दूसरा होता है कुंवारी लड़की से भी होता है, that is called virgin. You are virgin to describe, you use virgin to describe something such as land that has never been used और स्पॉइल्ड। जो कभी धरती जो कभी यूज ना हुई हो, उस सेंस में यूज हुआ है ये एडिटोरियल में वर्ड वर्जन। अगला शब्द है इंटरवेंशन। इंटरवेंशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी काम में या किसी भी कोई क्रियाविधि है, कोई प्रोसेस है, उसमें हस्तक्षेप करना, व्यवधान उत्पन्न करना, व्यवधान उत्पन्न, उत्पन्न करना किसी तरह का, या फिर अड़ंगा डालना, उसको बोला जाता है इंग्लिश में intervention. Intervention is the act of intervening in a situation. Next word है डिक्टम। डिक्टम में यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी तरह की कोई कहावत होना। कहावतें जैसे होती है, अंत भला तो जग भला, इस तरह से जो भी सारी कहावतें होती हैं उसको बोला जाता है dictum. A dictum is a saying that describes an aspect of life in a in an interesting or wise way, that is called dictum. अगला शब्द है लैंग्वेज। लैंग्वेज यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है थका हुआ महसूस करना, मुरझाया हुआ होना कोई चीज, या निस्तेज होना, उसको बोला जाता है इंग्लिश में language. If you describe someone as languid, you mean that they show little energy or interest and are very slow and casual in their movements. That is called languid. अगला शब्द है गार्गेंचुअन। गार्गेंचुअन यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है।
गार्गेंचुअन, ये शब्द यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो बहुत बड़ी हो, विशालकाय हो, जरूर आवश्यकता से अधिक बड़ा होना, उसको बोला जाता है gargantuan. If you say that something is gargantuan, you are emphasizing that it is very large. That is called gargantuan. अगला शब्द है कॉन्नाइसर। कॉन्नाइसर यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई व्यक्ति जिसको किसी भी क्षेत्र में बहुत अधिक महारत हासिल हो और वो अनुभवी हो और दूसरों को परखे, परखने वाला, पारखी, या हम बोल सकते हैं बहुत ज़्यादा जानकार होना, उसे बोला जाता है इंग्लिश में connoisseur. A connoisseur is someone who knows a lot about the arts, food, drink or some other subjects. That is called connoisseur. अगला शब्द है आर्डुअस। आर्डुअस यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई काम जो समस्याओं से भरा हो, कठिनाइयों से भरा हो, या हम बोल सकते हैं जो जिसमें जिसको करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगे, श्रम साध्य होना, उसको बोला जाएगा इंग्लिश में arduous. Something that is arduous is difficult and tiring and involves a lot of efforts. Tiring, माफ कीजिएगा, tiring and involves a lot of effort, that is called arduous. अगला शब्द है इंटरमिटेंट। इंटरमिटेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई काम जो रुक रुक कर हो, वो कॉन्टिन्यूटी उसमें ना हो बिल्कुल भी किसी तरह की, लगातार ना हो कोई काम, रुक रुक कर होने वाला, तो उसको बोला जाता है इंग्लिश में intermittent. Something that is intermittent happens occasionally rather than continuously, that is called intermittent. अगला शब्द है लीन ऑन। लीन ऑन यहाँ पे फ्रेजल वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी पर डिपेंडेंट होना, निर्भर होना, आश्रित रहना, उसको बोला जाता है lean on. If you lean on someone और lean upon them, you depend on them for support and encouragement, that is called lean on. अगला शब्द है स्नार्लिंग। स्नार्लिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है जानवरों का दांत दिखाकर, गुर्राकर डराना, उसे बोला जाता है स्नार्लिंग। और एडिटोरियल में, एडिटोरियल में जो इसका यूज हुआ है वो हुआ है प्लेयर्स, जो परफॉर्मेंस होती है प्लेयर्स की, उस सेंस में यूज हुआ है ये वर्ड। अभी सीरीज चल रही है ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच क्रिकेट सीरीज चल रही है, तो उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ है स्नार्लिंग। वैसे इसका मतलब होता है पशुओं का या जानवरों का दांत दिखाकर, गुर्राकर डराना, उसे बोला जाता है snarling. When an animal snarls, it makes a fierce rough sound in its throat while showing its teeth. That is called snarling.
अगला शब्द है ऑनकॉर। ऑनकॉर यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है जो खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस होती है खेल के समय उसको दोहराते रहना, अच्छी परफॉर्मेंस दिखाना, उसको बोला जाता है ऑनकॉर। उसको दोहराना, बार बार उस परफॉर्मेंस को दोहराते रहना। An encore is short extra performance at the end of longer one that an entertainer gives because the audience ask for it. That is called encore. और आज की vocabulary का अंतिम शब्द है डॉटी। डॉटी यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है बहादुरी से साहस, साहसपूर्वक, वीरतापूर्वक सामना करना, मुकाबला करना, उसको बोला जाता है doughty. If you describe someone as a doughty fighter, you mean that they are brave, determined and not easily defeated. That is called doughty. तो ये वर्ड आज की vocabulary का अंतिम शब्द था। यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज की vocabulary में इतना ही। Thank you, thanks for watching.